Hello friends, welcome back to my channel. This is Neha Patel and guys, हमारे इस चैनल को ऑलमोस्ट दो साल हो चुके हैं। इन दो सालों में मैंने आप लोगों के साथ मेरी A to Z C S journey share करी है। मेरी चाहे अच्छी बातें हो चाहे बुरी बातें हो, सब कुछ मैंने आप लोगों को बताया है और हमेशा आगे बताती रहूंगी। पर एक चीज है जो मैंने पर्पसली आप लोगों के साथ शेयर नहीं करी है, वो इसलिए क्योंकि पूरे सी एस जर्नी में बस एक ही इवेंट है जिसका मुझे सबसे ज्यादा रिग्रेट है। एंड यू नो गाइस, मुझे ना रिग्रेट वाली बातें शेयर करना नहीं पसंद है, मैं भूल जाती हूँ वो सब बातें। पर आज मैंने डिसाइड किया नहीं, मैं आप लोगों को बताऊंगी क्योंकि इससे आप ही लोगों का भला होगा, इससे आप ही समझोगे कि वो गलती आपको नहीं दोहरानी है। उस गलती की वजह से मैं मेरे प्रोफेशनल एग्जाम्स सीएस के ऑलमोस्ट फेल हो चुकी थी। सही बात है ये, मैं खुद आपको बता रही हूँ, I almost failed in my professional examinations. अब आप लोग बोलोगे नेहा दी ये आप क्या बोल रहे हो, आपने तो ऑल इंडिया रैंक लाई है, आप कैसे फेल हो सकते हो? पर नहीं यार, सच बात है। मेरी रैंक ए आई आर थर्टीन आई थी, ठीक है। ये रैंक काफी हद तक ऊपर जा सकती थी अगर मैंने ये गलती नहीं करी होती, और मैं फेल हो सकती थी अगर ये गलती बड़े लेवल पर हुई होती। तो आप लोग समझ सकते हो कैसी गलती थी, ठीक है। चलो मैं आपको बताती हूँ मैंने किया क्या था, आखिर क्या ऐसी गलती थी। देखो, सबसे पहले तो मैं दिसंबर अटेम्प्ट वाली हूँ, ओके। तो एग्जीक्यूटिव में मैंने दिसंबर अटेम्प्ट दे दिया। मिड ऑफ जैन से हमारे प्रोफेशनल के क्लासेस स्टार्ट हो गए थे। जो हमारे सर थे उन्होंने गिन चुन के 12 से 15 बच्चों को सिलेक्ट किया कि तुम लोगों को 15 जैन से क्लासेस के लिए आना है। हम ऐसा, सर एग्जीक्यूटिव का रिजल्ट ही नहीं आया है, क्या पता हम फेल हो जाए। सर ऐसा नहीं, तुम लोग फेल नहीं होने वाले, तुम लोग आओ और प्रोफेशनल की पढ़ाई स्टार्ट करो। हम तभी सर पे ब्लाइंडली ट्रस्ट करते थे और हमने प्रोफेशनल की पढ़ाई मिड ऑफ जैन से ही चालू कर दी। आप ही सोचो फिर क्या जोरों शोरों से हमने मेहनत और पढ़ाई स्टार्ट करी होगी। सर हमको A to Z concept professional का मॉड्यूल से पढ़ाते थे, हम पढ़ते ही मॉड्यूल से थे। इतनी बार हमने मॉड्यूल रीड कर ली थी कि मुझे आइडिया भी नहीं है, बहुत बार मॉड्यूल पढ़ लिया था हम लोगों ने। जैसे ही मॉड्यूल पढ़ के हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुए, हमने पेपर सॉल्विंग करना स्टार्ट कर दिया। सीएस के तो पेपर सॉल्व करे ही, हमने सीए के भी किए, सीएमए के भी किए, और एक बार नहीं चार चार पांच पांच बार किए। वो हो जाने के बाद हमने स्कैनर भी सॉल्व करा, हमने राइटिंग प्रैक्टिस भी किया। सर हमको पता है क्या करवाते थे, पूरे क्लास के सामने एक एक बच्चे को बुला के बोलते थे चल अब ये कॉन्सेप्ट सबको पढ़ाओ, ये कॉन्सेप्ट सबको समझाओ। ये सब एक्टिविटीज हम करते थे। आप अंदाजा लगा लो हमारी क्या जोरों शोरे से तैयारी चल रही होगी। सब कुछ सही चल रहा था, ऐसा लग रहा था हाँ प्रोफेशनल में तो क्लियर हो ही जाएंगे, सब बराबर है। पर प्रोफेशनल एग्जामिनेशन में ना एक ट्विस्ट आता है।
ऑप्शनल सब्जेक्ट। आपको खुद को ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज करना होता है। एक तो आईसीएसआई आपको सिलेक्ट करके देता है, एमसीएस, एक आपको सिलेक्ट करना पड़ता है। अब हमने इसमें किया trial and error method. Valuation करके हमारे टाइम पे एक ऑप्शनल सब्जेक्ट नया इंट्रोड्यूस हुआ था। हमने बोला चलो वो करते हैं। पूरी बैच में लाइक 90% बैच ने वैल्यूएशन लिया कि चलो वैल्यूएशन लेते हैं, प्रैक्टिकल है, हम सब प्रैक्टिकल में बहुत अच्छे थे, आराम से हो जाएगा, इजी भी लग रहा है, वैल्यूएशन ही ले लेते हैं। हमने ये सोच के वैल्यूएशन लिया कि यार सम तो हमको आ जाएगा, तो 50-50 मार्क्स का, 30-30 मार्क्स का सम आता है, हमको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, थियरी में तो 10-20 आता है, हमको पूरा 40 आ जाएगा। ये सोच के हमने वैल्यूएशन ले लिया। अब वैल्यूएशन लिया तो वैल्यूएशन सब्जेक्ट पे इतना ध्यान नहीं दिया, इतना नहीं पढ़ाई करी, और पढ़ते भी थे तो ऐसा लगता था मॉड्यूल से क्या ही पढ़ेंगे, सब कुछ तो आता है, एकदम कॉन्फिडेंट थे, सब कुछ सही चल रहा था। फिर आई एग्जाम की बारी, सब पेपर अच्छे गए, अच्छे जा रहे थे। अब आया वैल्यूएशन का पेपर, वैल्यूएशन का एग्जाम। हम गए ऑप्शनल सब्जेक्ट एग्जाम देने। हमारी जो क्लास थी, जो हमको एग्जामिनेशन हॉल था, उसमें से सिर्फ 3 बच्चे थे जिन्होंने वैल्यूएशन लिया था। वो तीनों बच्चे मेरे ही क्लासेस के थे। बाकी पूरी बैच ने या तो आईबीसी लिया था या तो फोरेंसिक ऑडिट लिया था। अब हम तीनों को मिला वैल्यूएशन का क्वेश्चन पेपर। जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिला, हम तीनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और बस आंखों आंखों से यही बात करी कि यार हमने वैल्यूएशन क्यों लिया, क्यों लिया, वो अब तक मुझे नहीं आ रहा, क्यों लिया। ठीक है, जो आईबीसी वाले फोरेंसिक ऑडिट वाले थे वो लोग जो लिखना चालू किए, जो पेज पलटा रहे, जो लिख रहे एकदम स्पीड में, और हम बस सोच रहे करे तो करे क्या। पर हम भी ऐसे हार मानने वालों में से नहीं थे ना। 3 घंटा था हमारे पास, हमने वो 3 घंटे निचोड़े, एक एक चीज लिखी, ढूंढ ढूंढ के लिखी, नहीं मिल रहा था तो दिमाग लगाया, इतना दिमाग लगाया कि दिमाग ही बंद हो गया हमारा, चलना ही बंद हो गया कि भाई क्या क्या है ये। बट फिर भी लिखते गए लिखते गए, क्योंकि क्या है ना, पहला जो क्वेश्चन होता है वो I guess 40 या कुछ तो मार्क्स का आता था, इतना बड़ा, उसी में हमारा दिमाग फ्यूज उड़ गया था कि क्या है ये। बट लिखा, इतना लिखा कि बेल बज गई, 3 घंटे हो गए, सर मेरे डेस्क पे आ गए और मेरे से पेपर ले रहे थे और मैं तब तक लिख रही थी। वो पहला ऐसा पेपर था जो मेरा छूटा, जो मैं 100 मार्क्स का अटेम्प्ट नहीं कर पाई लाइफ में, पहला ऐसा पेपर। हाँ, जैसे ही हम एग्जामिनेशन हॉल के बाहर निकले, सब बहुत खुश थे। आईबीसी वालों के चेहरे पे तो खुशी नहीं रुक रही थी, इतने दांत दिखा दिखा के वो लोग हंस रहे थे कि क्या पेपर आया था यार, क्या पेपर आया था। और हम बस ऐसे ही कोने में बैठे, यही सोचते हुए कि गलती कर दी। जैसे ही रिज़ल्ट का दिन आया, सब में मार्क्स अच्छा है। वैल्यूएशन में फोर्टीज में है। ऑलमोस्ट फेल हो जाते हैं हम लोग, ठीक है? और जो आईबीसी वाले हैं, उनके सिक्सटी, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव। सोचो अगर मेरा मार्क्स बीस, तीस मार्क्स आगे होता तो मुझे क्या रैंक आई होती? सिंगल डिजिट के काफ़ी आगे वाला सिंगल डिजिट का मुझे रैंक आया होता। बस वही चीज़ उस टाइम पे मेरे दिमाग पे स्ट्राइक की थी, बस वही चीज़। एंड इस स्टोरी का मॉरल यही है कि भाई ऑप्शनल सब्जेक्ट्स वाइजली सिलेक्ट करो आप लोग। आप लोगों को आईसीएस है ना, अभी बीच में मौका देगा ऑप्शनल सब्जेक्ट्स चेंज करने का, रिवाइज करने का। अच्छे से सिलेक्ट करो, अच्छे से वाइजली देखो। मैं रिकमेंड करूँगी आईबीसी, क्योंकि आप लोग आईबीसी ऑलरेडी पेपर फाइव में पढ़ते हो, है ना, तो वो आपको आता है। और थियरी है तो कुछ नहीं भी आएगा क्वेश्चन में तो कुछ ना कुछ मिल जुला के आप कुछ ना कुछ तो लिख कर आओगे यार, ठीक है। एटलीस्ट उसमें फिफ्टी सिक्सटी तो स्कोर कर लोगे। हमेशा ऑप्शनल सब्जेक्ट्स ना स्कोरिंग रखना चाहिए जिससे अपने स्कोर बढ़े, ठीक है। तो आईबीसी ले लो, अच्छा है। वैल्यूएशन तो I guess अभी वो लोग ने उड़ा ही दिया, आईसीएसआई वालों ने। हमारे बाद वैल्यूएशन उड़ चुका था, नहीं था, सिर्फ हम ही वो अनलक्की बैच थे जिसने वैल्यूएशन लिया और जिसने वैल्यूएशन का एग्जाम दिया। So yes guys, that's it. Select your optional subjects wisely and जो भी सिलेक्ट किया है, जैसा भी किया है, बस लिख कर आओ यार, फेल तो नहीं होगे अगर लिख कर आओगे, पूरी कोशिश करोगे, मेहनत करोगे तो। ठीक है गाइस, हम दूसरे वीडियो में वापस मिलते हैं। Bye, best of luck.